नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कैलाश सिंह और आप देख रहे हैं KS Field. आज की इस वीडियो में हम top five instant personal loan app देने वाली वेबसाइट की बात करेंगे। आपने बहुत सारी मोबाइल ऐप पर जाकर लोन के लिए ट्राई किया है, लोन नहीं मिला है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको instant loan मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं जो हमारी पहली वेबसाइट होने वाली है आपके सामने है और यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले तो भाई इन्होंने बताया है कि आपको जो है तो दोस्तों ये जो है ना बहुत सारी बैंकों और एनबीएफसी से लोन प्रोवाइड कराती हैं। जैसे कि यहाँ पर आप इनकी लिस्ट देख सकते हो, एक लंबी चौड़ी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अभी नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कि 2024 में instant personal loan आप, लोन जो है आपको प्रोवाइड करा रही हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑलरेडी पहले से ही मेंशन है कि यहाँ पर आप कम से कम दस हज़ार रुपये का लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम पचास लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं, यानी कि दस हज़ार से लेकर पचास लाख रुपए तक के लोन की आवश्यकता है भाई, तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है दोस्तों काफ़ी किफ़ायती है। यहाँ पर बताया गया है कि टेन पॉइंट फिफ्टी परसेंट से लेकर ट्वेंटी एट परसेंट तक जाएगा, यानी कि दोस्तों आप ये मानकर चलें कि यहाँ पर जो आपका ब्याज रहने वाला है वो एक परसेंट से लेकर और two point five percent per month रहने वाला है। इसके बीच आपके एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के बेस पर आपको ये बताया जाएगा कि आपको जो है कितना लोन मिलेगा। अब दोस्तों लोन की जो अमाउंट है उसे आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप कम से कम दस हज़ार रुपये ले सकते हैं, इसके बाद यहाँ पर आप बढ़ा सकते हैं और मैक्सिमम आप पचास, पचास लाख रुपए तक यहाँ पर ले सकते हैं। तो देखो ये तो डिपेंड करता है कि भाई आपकी एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया क्या है। पर मानकर चलें कि अगर आप यहाँ पर नॉर्मली भी लोन लेते हैं, ठीक है, मैं तो आपको ये बताऊंगा Aadhar Card पैन कार्ड के बेस पर पचास साठ हज़ार रुपये का लोन मिलता है। इससे ज़्यादा का लोन अगर आप लेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको भाई बैंक स्टेटमेंट लगानी पड़ेगी, ठीक है। छोटा मोटा लोन मिल जाएगा, ऐसे ही बड़े लोन के लिए आपको बैंक स्टेटमेंट लगानी पड़ेगी। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देख लें, यहाँ पर बताया गया है कि भैया आप कितने समय के लिए लोन लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप जो है लोन की अमाउंट जो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। कितने रुपए तक का आपको लोन चाहिए वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको उसके बाद दोस्तों अपना जो है फुल नेम बताना है, ईमेल आईडी देनी है, मोबाइल नंबर देना है। और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा भाई एम्प्लॉयमेंट टाइप, आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉय हैं, किस कैटेगरी में आते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आप अपनी सिटी बताएंगे, करंट पिन कोड बताएंगे, नेट मंथली इनकम भाई आप जो है महीने में कितना कमा लेते हैं भाई वो तो पूछा जाएगा, हर जगह पूछा जाता है, क्योंकि आप एक बार लोन लेंगे तो उसकी रिपेमेंट भी आपको करनी है, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार वो आप यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको देखने को मिलेगा डेट ऑफ बर्थ डालना है, आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, भाई आप मेल हैं फीमेल हैं कौन है यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आएगा दोस्तों पैन कार्ड, यहाँ पर आपको पैन कार्ड की डिटेल देनी है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लोन का पर्पस, आप क्यों लोन लेना चाहते हैं, तो जिस कारण से भी लेना चाहते हैं आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक टिक लगाना है, जैसे आप यहाँ पर टिक लगाएंगे और चेक ऑफर पर क्लिक करेंगे भाई आपका जो ऑफर ऐसे देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी बेनिफिट तो ये है कि यहाँ पर जब आपको ऐसे ही ऑफर देखने को मिल रहा है तो आपको किसी भी ऐप पर जाकर ऐप को इंस्टॉल करने की आवश्यकता ही नहीं है। अब दोस्तों जैसे ही ऑफर निकल कर आएगा उसके बाद क्या है कि भाई यहाँ से आपको जो है लोन मिल जाएगा। अब लोन लेने से पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख लें आपको बताया क्या गया है, कुछ डिटेल बताई गई है, उस डिटेल के बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे क्या आपको दस हज़ार से लेकर पचास लाख रुपए तक का लोन मिलता है और इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है साढ़े दस परसेंट से लेकर अट्ठाईस परसेंट साल का रहता है।
ऐसे ही आप यहाँ पर कम से कम बारह महीने और मैक्सिमम साठ महीने तक के लिए लोन ले सकते हैं। और इनकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो एक परसेंट से शुरू होती है और दो परसेंट तक जाती है। भाई एक से लेकर दो परसेंट की प्रोसेसिंग फ़ीस है तो आप समझ सकते हो नॉर्मल सी प्रोसेसिंग फ़ीस है। डिसबर्जल अमाउंट बताया गया है कि भी कम से कम चार घंटे हैं, मैक्सिमम चौबीस घंटे हैं और भैया बड़ा लोन ले रहे हैं तो अड़तालीस घंटे तक लग जाते हैं और कई बार आपके पाँच दिन तक लग जाते हैं, ठीक है। तो सब कुछ बताया गया है कि भाई लोन के ऊपर डिपेंड करता है, कम से कम चार घंटे और मैक्सिमम पाँच दिन तक ऑलरेडी इन्होंने दे रखा है। यहाँ पर आप देखो, आपको सबसे पहले बताया गया है कि भाई यहाँ पर जो है एग्जाम्पल के तौर पर समझें, अगर आप यहाँ पर एक लाख रुपए का लोन लेते हैं जिसका A P R fourteen percent है साल का, ठीक है, लगभग एक परसेंट के आसपास महीने का, तो your loan disbursal in sixty month, आप जो है इस लोन को साठ महीने तक के लिए ले सकते हैं और आपकी जो ई एम आई है दो हज़ार तीन सौ छब्बीस पड़ेगी। और टोटल अगर यहाँ पर आप साठ महीने तक के लिए लोन ले रहे हैं एक लाख रुपए, तो भाई आपको एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ नौ रुपये देने पड़ेंगे। अब ये साठ महीने का मतलब है दोस्तों पाँच साल तक के लिए, पाँच साल तक के लिए आपको जो है लोन मिलेगा और इकतालीस हज़ार छः सौ नौ रुपये का ब्याज है पाँच साल का। तो इस हिसाब से दोस्तों काफ़ी किफ़ायती है। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी, इनकी पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इस वेबसाइट का नाम क्या है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ wishfin नाम की ये वेबसाइट है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करेंगे वेबसाइट नंबर दो की दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो वेबसाइट का नाम है trustpaisa, आपके सामने है। और यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन है दोस्तों, जब आप आएंगे तो साढ़े तीन हज़ार रुपये से लेकर कम से कम साढ़े तीन हज़ार रुपये और मैक्सिमम आप यहाँ पर एक लाख रुपये तक का instant loan ले सकते हैं। यहाँ पर सिंपल है, लोन की जो भी अमाउंट है जो सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपको काम क्या करना है, यहाँ पर आना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है, अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को डालकर जो है आपको आगे बढ़ जाना है और आपकी जो भी लोन की अमाउंट होगी, जो भी आपको मिलना होगा, जो भी ऑफर होगा वो देखने को मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई सबसे पहले तो आपको एक पैन कार्ड देना होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई आपकी जो एज है वो बाईस साल से लेकर पचास साल के बीच होनी चाहिए और यहाँ पर आपको जो है एक एम्प्लॉयड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर जो इनका अप्रूवल रेट है वो एट्टी परसेंट है, यानी कि अगर यहाँ पर सौ लोग लोन के लिए ट्राई कर रहे हैं तो अस्सी लोगों को लोन मिलता है, बीस की जो एप्लीकेशन है वो किसी कारण से रिजेक्ट हो जाती है। तो ये भी एक शानदार एप्लीकेशन होने वाली है, ठीक है। इसका जो आपको लिंक मिलेगा, trustpaisa नाम से वेबसाइट है, इस पर जाकर भी आप ट्राई कर सकते हो। ये दो वेबसाइट हो गई। अब बात करेंगे वेबसाइट नंबर तीन की दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखेंगे paisabazaar। अब जब इस वेबसाइट पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको ना बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पर क्रेडिट कार्ड है, personal loan है, माइक्रो लोन है, बिजनेस लोन है, अलग-अलग तरीके के आपको जो है यहाँ पर अलग-अलग सर्विस मिलती हैं। सिंपल आपको यहाँ पर जो personal loan वाला जो टैप है, जो लोगो बना हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आप personal loan ले सकते हैं। और देखो बताया गया है कि compare offer from top bank, यहाँ पर check loan amount eligibility and approval chance, ठीक है।
मतलब क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपकी एप्लीकेशन प्रोसीड हो जाएगी। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आगे बढ़ना है और उसके बाद आपसे कुछ बेसिक सी डिटेल पूछी जाएंगी, वो डिटेलों की जानकारी देनी है और आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा, ये जो paisabazaar नाम की वेबसाइट है ये आपके वेब जो एप्लीकेशन को है ना दोस्तों अलग अलग बैंकों को रेफर कर देगी और कोई भी बैंक या कोई भी एनबीएफसी आपके डॉक्यूमेंट के आधार पर जो भी लोन देने का इच्छुक होगा वो आपको लोन दे देगा और इस तरीके से आपको यहाँ पर ऑफर मिलता है। मतलब एक एप्लीकेशन आपने एक लगाई, एक जगह लगाई और उसको अलग अलग जो है ये जो है डाइवर्ट कर देते हैं ताकि आपको अलग अलग लोन के लिए ट्राई करना ना पड़े, ठीक है। यहाँ पर देखो बताया गया है कि भाई यहाँ पर भी आपको मैक्सिमम चालीस लाख रुपए तक का लोन मिलता है। इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो साढ़े दस परसेंट से शुरू होता है और यहाँ पर एक साल से लेकर पाँच साल तक के लिए आप लोन ले सकते हैं और आपको बैंक या एनबीएफसी से लोन प्रोवाइड होता है। तो यहाँ पर आपको डिटेल देखने को मिलेगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करेंगे, आपकी एज कम से कम अट्ठारह साल और मैक्सिमम साठ साल के बीच होनी चाहिए और आपकी जो मंथली इनकम है वो पंद्रह हज़ार रुपये तो होनी चाहिए। भाई पंद्रह हज़ार रुपये महीने में कमा लेते हो, लोन मिल जाएगा। और यहाँ पर बताया गया है कि भाई आपका जो cibil score है वो सात सौ साढ़े सात सौ के आसपास होना ज़रूरी है। तो अगर आपके पास ये क्राइटेरिया है तो यहाँ पर आप लोन के लिए अप्लाई करें, यहाँ पर भी आपको आसानी से लोन मिल जाता है। अब बात करेंगे दोस्तों वेबसाइट नंबर चार की। अब वेबसाइट नंबर चार पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आपको अफोर्डेबल लोन मिलता है, जो कि आप कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक का instant loan ले सकते हैं। हंड्रेड परसेंट डिजिटल होने वाला है और दस मिनट के अंदर ये जो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे करेंगे, इनका ऐप भी है, आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, या आप नीचे देखेंगे तो आपकी जो है आपको इस इनके बारे में कुछ और भी डिटेल देखने को मिल जाती है। तो कम से कम एक हज़ार रुपये, मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये का लोन है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, personal loan मिलता है, personal loan ओवरड्राफ्ट है, एडवांस सैलरी लोन है, प्रोडक्ट फाइनेंस है, तो अलग अलग तरीके से लोन मिलता है। अब देखो यहाँ पर आप देख लें, बताया गया है कि भाई लोन जो मिलता है वो personal loan है, ठीक है। यहाँ पर आपको मंथली बेसिस पर आपको लोन मिलता है, उसकी जो है रिपेमेंट मंथली बेसिस पर करेंगे। टेन्योर कम से कम चौंसठ दिन, मैक्सिमम एक सौ बीस दिन है, यानी कि मैक्सिमम आप चार महीने तक के लिए लोन ले सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि भाई जो इनका इंटरेस्ट है वो भी देख लें, चौबीस परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट के बीच रहता है। तो भाई यहाँ पर आपको थोड़ा कॉस्टली पड़ता है, महीने का दो से लेकर तीन परसेंट ब्याज आपको पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस दो परसेंट से शुरू होगी, दस परसेंट तक जाएगी, इसके बीच कहीं पर भी लग सकती है। और सिक्योरिटी कोई भी डिपॉजिट नहीं है, पर प्रोसेसिंग टाइम जो है वो दस से लेकर पंद्रह मिनट है। मतलब आप यहाँ पर अगर पचास हज़ार रुपये तक का लोन लेते हैं, दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको मिल जाएगा। जो यहाँ पर एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया बताया है, अगर आप उसको फुलफिल करते हैं तो। इस ऐप का क्या नाम है दोस्तों, ओ सॉरी, इस वेबसाइट का नाम क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इस वेबसाइट का नाम आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर है taplend. अब बात करेंगे दोस्तों वेबसाइट नंबर पाँच की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वेबसाइट नंबर पाँच में है kredito24. अब ये क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर इंस्टेंट आपको जो लोन मिलता है वो कम से कम एक हज़ार रुपये है और मैक्सिमम चालीस हज़ार रुपये तक का आपको लोन मिलता है। यहाँ पर पूरी डिटेल है, बताया गया है कि भाई आप जो है इस पैसे को इंस्टेंट ले सकते हैं। नीचे आपको देखने को मिलेगा मोबाइल नंबर डालने की जगह, मोबाइल नंबर डालेंगे, कैश गेट कैश पर क्लिक करेंगे तो आप जो है एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे और इस एप्लीकेशन को आप जो है फुलफिल करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लोन के बारे में डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसका जो लिंक है वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा।